आज मैं आपको कुछ बातें या कुछ प्रश्न जीके के बताऊंगा, सामान्य ज्ञान के, और वो सामान्य ज्ञान है भूगोल से संबंधित है, अक्षांश और देशांतर रेखाएं। मेरे एक मित्र हैं इजहार आलम खान, उनसे मुलाकात हुई, उन्होंने कहा चलो मैं कुछ बातें भूगोल से संबंधित बताता हूँ, तो मैंने उसको रिकॉर्ड कर लिया, क्योंकि मेरे चैनल से सारे विद्यार्थी हैं या कंपटीशन की तैयारी करने वाले जुटे हुए हैं, तो उनके लिए जो एसएसटी का पेपर देने जा रहे हैं उनके लिए तो महत्वपूर्ण प्रश्न है। इनमें से 3-4 प्रश्न आने की संभावना है। तो पहले आप, मैं एक पेपर डाल रहा हूँ, उसके प्रश्न जितने आपको आते हैं उनके ए बी सी डी एक रफ पेज पर लिख लीजिए, फिर मैं उनके उत्तर बताऊंगा तो उनके उत्तर मिलान कर लेना। और उससे पहले, मिलान करने से पहले आप उन सारी चीज़ों को सर से, इजहार आलम खान मेरे मित्र हैं, उनसे समझिए, ठीक है। आप वीडियो को बीच में रोककर भी पढ़ सकते हैं। आप इन प्रश्नों के उत्तर वीडियो रोक रोक करके एक बार ए बी सी डी जो भी आपका उत्तर है रफ कॉपी में लिखिए, बाद में सही उत्तर बताए जाएंगे तब मिलान कर लेना।
नमस्कार दोस्तों, मैं इजहार आलम Saransh Classes Hindi में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज जो हम टॉपिक की बात करेंगे वो रीट के टॉपिक ज्योग्राफी की चर्चा करेंगे। दोस्तों, फर्स्ट लेवल और जो सेकंड लेवल में टॉपिक जो आपका कॉमन टॉपिक है अक्षांश और देशांतर रेखाएं, यहाँ से क्वेश्चन भी बनते हैं और हर एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। तो आज जो हम बात करेंगे वो अक्षांश और देशांतर रेखाओं की बात करेंगे, ठीक है। अक्षांश और देशांतर रेखाएं।
यहाँ पर हमने दो रेखाएं लिखी, एक तो अक्षांश रेखाएं होती हैं और एक होती हैं देशांतर रेखाएं। अक्षांश रेखाएं क्या होती हैं, कितनी होती हैं, देशांतर रेखाएं कितनी होती हैं, कहाँ पर इनको खींचा जाता है, वो सारी चर्चा हम करेंगे। दोस्तों पृथ्वी की अगर हम बात करें तो हमें ये पृथ्वी दिखाई देती है, ये ग्लोब हम इसे कह सकते हैं, इसे ही हम पृथ्वी का नाम दे सकते हैं, ठीक है सर। दूसरी अगर हम बात करें तो एक और पृथ्वी का हम चित्र बना देंगे। यहाँ पर हमें दो पृथ्वी दिखाई दे रही दोस्तों। यहाँ पर जो पृथ्वी है उसको एक रेखा बीचों बीच से काटती है भाई, ठीक है। एक रेखा ने इस तरीके से पृथ्वी को बीचों बीच से काटा, एक रेखा पृथ्वी को इस तरीके से बीचों बीच से काटती है भाई, क्लियर। यहाँ पर एक जो हमने देखा कि सीधी रेखा है, लेटी हुई रेखा है, इस रेखा को हमने नाम दिया भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा। इसे इक्वेटर भी कहा जाता है, इसे 0 डिग्री की रेखा भी कहा जाता है, इसे विषुवत रेखा के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर एक रेखा और दिखाई दे रही है भाई, इसे नाम दिया जाता है ग्रीनविच रेखा, ग्रीनविच रेखा। अर्थात अभी तक हमने देखा कि जो सीधी लाइन है, जो सीधी लाइन यहाँ पर दिख रही है और पृथ्वी को डिवाइड करती है दो पार्ट में, उसे तो हमने कहा ग्रीनविच रेखा, और जो लेटी हुई रेखा डिवाइड करती है पृथ्वी को उसको हमने कहा भूमध्य रेखा। अब इनमें से जो भूमध्य रेखा है इसे तो कहा जाता है अक्षांश रेखा, अर्थात ये अक्षांश रेखा है। ग्रीनविच रेखा की बात करें तो ये देशांतर रेखा है अभी, देशांतर रेखा, क्लियर। तो हमें पता चला कि अक्षांश रेखा जो होगी वो भूमध्य रेखा के समानांतर होगी और जो आपकी देशांतर रेखाएं होंगी वो ग्रीनविच रेखा के समानांतर होंगी। चलो बात कर लेते हैं सबसे पहले अक्षांश रेखाओं की। यहाँ पर हम लिखते हैं अक्षांश रेखाएं। दोस्तों ध्यान दें, अक्षांश रेखाएं जो होती हैं उनकी अगर हम बात करें तो ये संख्या में 180 होती है भाई। कितनी होती है? 180। ये जो भूमध्य रेखा है इसके जो ये वाला पार्ट है, ऊपर वाला जो पार्ट है, इसे कहा जाता है उत्तरी गोलार्ध। किस नाम से जाना जाएगा भाई? उत्तरी गोलार्ध के नाम से जाना जाएगा। सर इसका जो दक्षिण में पार्ट है इसे कहा जाता है दक्षिणी गोलार्ध। अर्थात हमें पता चला कि गोलार्ध मुख्य रूप से दो गोलार्ध हुए, एक तो उत्तरी गोलार्ध और एक दक्षिणी गोलार्ध। सर ग्रीनविच के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये आपका कहलाएगा पूर्वी गोलार्ध भाई, पूर्वी गोलार्ध। और ग्रीनविच के अगर हम पश्चिम में देखें तो हम इसे कह देंगे पश्चिमी गोलार्ध, पश्चिमी गोलार्ध, ठीक है। अब हमें पता चला कि गोलार्ध चार हुए, उत्तरी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध, पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध। यहाँ पर जो रेखाएं होंगी वो तो अक्षांश रेखाएं होंगी। अक्षांश रेखाएं जो होती हैं ये 90 तो उत्तरी गोलार्ध में खींची जाती हैं भाई, और 90 ही खींची जाती है ये दक्षिणी गोलार्ध में, ठीक है। 90 और 90 कितने हुए? 180। तो अक्षांश रेखाओं की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई मूल अक्षांश रेखाएं कितनी होती हैं। मूल अक्षांश रेखाएं का नाम आते ही हमारे माइंड में होना चाहिए 180। अब 180 कैसे? 90 यहाँ पर देखिए उत्तरी गोलार्ध में और 90 ही हमने दक्षिणी गोलार्ध में बात की, ठीक है। लेकिन कई बार क्वेश्चन वो मूल से नहीं पूछता है, क्वेश्चन पूछ लेता है कुल अक्षांश रेखाओं से। क्वेश्चन आता है कि भाई कुल अक्षांश रेखाएं कितनी हुई, तो कुल अक्षांश रेखाओं की बात की जाए तो 90 यहाँ पर, 90 यहाँ पर, 180 हुई, और इसमें हमने भूमध्य रेखा को और शामिल कर लिया। कहाँ पर शामिल किया? कुल में। तो 180 प्लस 1 बराबर 181, क्योंकि भूमध्य रेखा भी एक अक्षांश रेखा है भाई, ठीक है। तो 90 उत्तरी अक्षांश, 90 ही दक्षिणी अक्षांश, 180 और एक भूमध्य रेखा 181। तो ये कुल अक्षांश कितनी हो गई? 181। दोस्तों यहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है, अक्षांशीय वृत्त का क्वेश्चन बनेगा कि भाई अक्षांशीय वृत्त कितने होते हैं, ठीक है, अक्षांशीय वृत्त। अब जो रेखाएं पृथ्वी पर खींची जाएंगी, जो ग्लोब पर खींची जाती है अक्षांश देशांतर रेखाएं, ये हमें सीधी दिखाई दे रही है, लेकिन ये सीधी है नहीं भाई, ये पृथ्वी के पीछे से भी आएगी, एक सर्किल बनाएगी, एक वृत्त बनाएगी। हम इसे ही पृथ्वी मान लें तो हमने ये भूमध्य रेखा हमें सीधी दिखाई दे रही है, परंतु ये भूमध्य रेखा है इस तरीके से, एक वृत्त बनाया इस भूमध्य रेखा ने, इससे ऊपर आएगा। तो प्रत्येक जो अक्षांश रेखा है वो क्या बनाएगी? वृत्त बनाएगी। नियम के मुताबिक तो वृत्त होने चाहिए 181, ठीक है भाई, 90 ऊपर वृत्त, 90 नीचे, लेकिन हम कहते हैं कि वृत्त अक्षांश से वृत्त कितने होते हैं? 179। 179 अक्षांश से वृत्त होंगे। एक जो वृत्त नहीं बना पाती रेखा, 90 डिग्री की उत्तरी अक्षांश वृत्त नहीं बना पाएगी और 90 डिग्री की दक्षिणी अक्षांश भी वृत्त नहीं बना पाएगी। सर क्यों नहीं बना पाएगी वृत्त, आखिर रीजन क्या है इसका? क्योंकि इनके जो मध्य का गैप होता है, अक्षांश रेखाओं के मध्य का गैप जो होता है वो 111 किलोमीटर होता है, और जो लास्ट की अक्षांश है वो बिल्कुल पृथ्वी के अंतिम छोर पर होगी, वहां पर हम वो सर्किल नहीं बना पाती, उसे केवल हम एक बिंदु के माध्यम से प्रदर्शित करते हैं। तो एक वृत्त तो यहाँ से घटा और एक वृत्त यहाँ से घटा, हमारे वृत्तों की संख्या हो गई 179। अक्षांश रेखाओं के मध्य की जो दूरी होती है भाई, ये दूरी होती है 111 किलोमीटर।
कितनी होगी? 111 किलोमीटर, जो हमेशा समान रहती है, ना घटेगी ना बढ़ेगी। अर्थात कहने का मतलब भूमध्य रेखा से 111 किलोमीटर पर एक अक्षांश, 111 किलोमीटर पर दूसरी, फिर तीसरी, चौथी, पांचवी, 90 यहाँ पर और 90 ही यहाँ पर, इनके मध्य का जो गैप होगा, प्रत्येक अक्षांश के मध्य का गैप 111 किलोमीटर होगा। क्वेश्चन पूछ लेगा कि भाई अक्षांश रेखाओं के मध्य का गैप कितना, तो 111 किलोमीटर होगा। फिर क्वेश्चन पूछ लेता है, कई बार अटकाने से क्वेश्चन बनता है कि भाई किस ओर जाने पर अक्षांश रेखाओं के मध्य की दूरी घटेगी या बढ़ेगी, तो ना तो घटेगी ना ही ये बढ़ती है, हमेशा क्या रहती है? समान। ये जो दूरी होगी 111 किलोमीटर की, इस दूरी को कहा जाता है जोन। क्या कहा जाएगा भाई? जोन कहा जाएगा। और हिंदी में इसे हम कहते हैं कटिबंध। अर्थात क्वेश्चन पूछा जाता है कि दो अक्षांशों के मध्य की दूरी को किस नाम से जाना जाता है, तो जोन कहेंगे, और इसे ही किस नाम से जाना जाएगा? कटिबंध कहा जाएगा। और अक्षांश रेखाओं से पृथ्वी पर जगह का निर्धारण किया जाता है। कोई भी जगह है, मुंबई कहाँ पर है, दिल्ली कहाँ पर है, तो ये सारी चीज़ें किससे निर्धारित होगी? अक्षांश रेखाओं से। अर्थात अक्षांश रेखाओं से पृथ्वी के किसी भी स्थान की जानकारी निर्धारित की जाती है। ठीक है, पूछता है इसमें कि भाई दिल्ली कहाँ पर है, किन चीज़ों से इसे प्रदर्शित किया जाएगा, अक्षांश रेखाएं, देशांतर रेखाएं, तो हमारा उत्तर बन जाएगा अक्षांश रेखाएं। क्लियर हुआ? तो अभी तक हमने जो पढ़ा, हमने देखा कि भाई मूल अक्षांश कितनी 180, कुल अक्षांश कितनी 181, अक्षांश वृत्त कितने 179, अक्षांशों की मध्य की दूरी कितनी 111 किलोमीटर। इस दूरी को किस नाम से जाना जाएगा? जोन कहा जाएगा। इसी दूरी को क्या कहेंगे? कटिबंध कहेंगे। और अक्षांश रेखाओं से किसका निर्धारण किया जाएगा? जगह का निर्धारण किया जाएगा। क्लियर हुआ अभी तक का मैटर? चलो आगे चलते हैं। अक्षांश रेखाओं से और जो क्वेश्चन बनेंगे भाई, वो क्वेश्चन यहां से पूछे जाएंगे कि भैया 90 उत्तरी अक्षांश होती है और 90 ही दक्षिणी अक्षांश होती है। याद रखना, कोई भी पूर्वी अक्षांश नहीं होती, ना ही कोई पश्चिमी अक्षांश होती है। अक्षांश का नाम आते ही उत्तरी अक्षांश, दक्षिणी अक्षांश।
आप यहाँ दिशाओं से देख सकते हैं, उत्तर हमेशा ऊपर होता है, नीचे दक्षिण, फिर पूर्व और पश्चिम। तो इन दिशाओं के हिसाब से देखें और इन रेखाओं को देखें, ऊपर वाली तो अक्षांश है, तो अक्षांश कभी पूर्वी और पश्चिमी नहीं होती, वो उत्तरी और दक्षिणी होती है। और जो नीचे वाला चित्र है उस पर आप देशांतर देख सकते हैं, तो देशांतर पूर्वी और पश्चिमी होगी, कभी भी उत्तरी देशांतर नहीं होती। इस चीज़ को समझें ध्यान से, ऑप्शन में गलत नहीं करें। धन्यवाद।
आपने मेरे कई वीडियो देख लिए होंगे अब तक, तो आप गौर करें, मुझे एडिटिंग में बहुत समय लगता है और मैं हर तरफ से ये चाहता हूँ कि आपके किसी न किसी तरीके से बात क्लियर हो जाए। मैं आपके समझाने पर पूरा फोकस रखता हूँ, इसलिए मेरे वीडियो आप दूसरों तक पहुँचाने का प्रयास करें। धन्यवाद। मुझे व्यू से मतलब नहीं है, मैं तो ये सोचता हूँ कि इतनी मेहनत कर रहा हूँ, कभी कभी तो 8-8, 5-5, 6-6 घंटे लग जाते हैं, तो इतनी मेहनत कर रहा हूँ वो बेकार ना जाए, ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। आप मुझे समझने की कोशिश करें, ठीक है। मुझे कई लोग पूछते हैं कितने पैसे आ गए यूट्यूब से, मुझे बड़ा अटपटा लगता है ये सवाल। पैसों की बात नहीं है, मैं पैसों के लिए नहीं करता। आप लोग मुझे जानते हैं, समझते हैं, इतने लोग मुझसे जुड़ते हैं, ये पैसों से कहीं ज़्यादा बेहतरीन चीज़ है मेरे लिए। इसी एडिटिंग पर आधारित एक प्रश्न देखिए।
कई बार क्वेश्चन में वो पूछता है, पूर्वी अक्षांश दे देगा आपको या पश्चिमी अक्षांश दे देगा, लेकिन वो कंफ्यूज करेगा। अक्षांश या तो होगी आपकी उत्तरी अक्षांश या होगी आपकी दक्षिणी अक्षांश। क्लियर हुआ? चलो कुछ महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाएं हम देख लेते हैं यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर 5 प्रमुख अक्षांश रेखाएं निर्धारित की गई हैं। वे 5 प्रमुख अक्षांश रेखाएं होती है। हमने कहा कि ये तो कौन सी डिग्री की रेखा है? 0 डिग्री की रेखा है। इसी रेखा को क्या कहा जाता है? भूमध्य रेखा कहा जाता है। क्या कहा जाएगा भाई? भूमध्य रेखा। इसी रेखा को क्या कहा जाएगा? विषुवत रेखा कहा जाएगा। कोई भी नाम दे दे सर, 0 डिग्री की रेखा, भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा, बात एक ही है। इसे इक्वेटर भी कहा जाता है। क्लियर? सर यहाँ पर जो 90 अक्षांश रेखाएं थी, इनमें से एक रेखा होती है 23.5 डिग्री की उत्तरी अक्षांश रेखा। भाई कौन सी रेखा होगी? 23.5 डिग्री की उत्तरी अक्षांश रेखा। इसी अक्षांश रेखा को कहा जाता है कर्क रेखा। क्या कहा जाएगा भाई? कर्क रेखा। इसे ही ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का नाम भी दिया जाता है। क्वेश्चन पूछ ले, कर्क रेखा कौन से डिग्री की रेखा है? तो याद रखना 23.5 डिग्री की उत्तरी अक्षांश क्या कहलाएगी? कर्क रेखा। सर 23.5 डिग्री की एक दक्षिणी अक्षांश रेखा होती है। 23.5 डिग्री की कौन सी अक्षांश है भाई? दक्षिणी अक्षांश रेखा। इसी दक्षिणी अक्षांश रेखा को कहा जाता है मकर रेखा। क्या कहा जाएगा भाई? मकर रेखा। इसे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न कहा जाता है, मकर रेखा। ठीक है सर, एक 66.5 डिग्री की उत्तरी अक्षांश होती है भाई, 66.5 डिग्री की उत्तरी अक्षांश। इस उत्तरी अक्षांश को नाम दिया जाता है आर्कटिक रेखा। क्या नाम दिया जाता है भाई? आर्कटिक रेखा, और एक 66.5 डिग्री की आपकी दक्षिणी अक्षांश होगी। सर इसी दक्षिणी अक्षांश को नाम दिया जाएगा अंटार्कटिक रेखा, अंटार्कटिक रेखा। पांच प्रमुख रेखाएं भाई, कौन कौन सी रेखाएं हमें दिखाई दी? सर 66.5 डिग्री की उत्तरी अक्षांश क्या कहलाएगी? आर्कटिक रेखा। 23.5 डिग्री की उत्तरी अक्षांश क्या कहलाएगी? कर्क रेखा। 0 डिग्री की रेखा क्या कहलाएगी? भूमध्य रेखा। इसे ही किस नाम से जानते हैं? विषुवत रेखा के नाम से। 23.5 डिग्री की दक्षिणी अक्षांश क्या कहलाएगी? मकर रेखा। और 66.5 डिग्री की दक्षिणी अक्षांश किस नाम से जानी जाती है? अंटार्कटिक रेखा के नाम से जानी जाती है। पांच प्रमुख रेखाएं पूछा जाता है भाई, ठीक है, यहां से क्वेश्चन बनता है। ये पांच प्रमुख अक्षांश रेखाएं हैं, क्लियर? चलो ठीक है सर, ये पांच प्रमुख अक्षांश रेखाएं, और ये मैंने जो कहा था कि जो वृत्त है 179, ठीक है, इनमें से जो सबसे बड़ा वृत्त माना जाता है, क्वेश्चन यहां से भी बनता है भैया जो वृत्त आपने जो सर्किल बताया कि जो 179 सर्किल हैं, जो वृत्त हैं, इनमें सबसे बड़ा वृत्त कौन सा होता है? तो यहां से क्वेश्चन बनेगा सर सबसे बड़ा जो वृत्त होता है वो होता है भूमध्य रेखीय वृत्त। कौन सा वृत्त होगा? भूमध्य रेखीय वृत्त। ये भी हमें याद रखना है भाई। सबसे बड़ा सर्किल कौन सा होगा सर? भूमध्य रेखीय वृत्त सबसे बड़ा होता है। सर ये जो अक्षांश और जो अक्षांश रेखाएं हैं, हमने कहा कि कटिबंध को निर्धारित करते हैं। ये किसको निर्धारित करती है? कटिबंध को। सर कटिबंध क्या होता है? कोई भी जो क्षेत्र है वहां की जलवायु में तापमान और वर्षा जो डिसाइड करते हैं वैज्ञानिक, जहां पर सेम टेम्परेचर होगा सेम वहां पर वर्षा होगी और लगभग सेम वहां की जलवायु होगी, उस प्रदेश को जलवायु कटिबंध का नाम देते हैं। तो यहाँ पर ये जो रेखाएं हैं, पांच प्रमुख जो रेखाएं हैं, ये जो पृथ्वी है इसके जलवायु कटिबंध को निर्धारित करती है भाई। हमने कहा कि ये जो कर्क रेखा है और ये जो मकर रेखा है, इसके ये जो मध्य का पूरा का पूरा जो क्षेत्र है, ठीक है ना, ये क्षेत्र हमें दिखाई दे रहा है कहाँ से कहाँ तक का, कर्क रेखा से और मकर रेखा तक का ये जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र को कहा जाता है भाई उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र। क्या नाम दिया जाता है? उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र। सर क्या है उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र? उष्ण अर्थात यहाँ पर गर्मी ज़्यादा है, यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा है, सर यहाँ पर वर्षा भी अत्यधिक होती है। उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र की विशेषताएं होती हैं कि गर्मी अधिक, यहाँ पर वर्षा भी अधिक होती है और यहाँ पर सघन वनस्पति भी पाई जाती है। याद रखना, जहाँ गर्मी ज़्यादा होगी वहाँ पर बरसात भी ज़्यादा होगी, जहाँ पर गर्मी ज़्यादा वहाँ पर बरसात ज़्यादा, और वहाँ पर बरसात होने के कारण वनस्पति भी अत्यधिक पाई जाती है। सर उष्णकटिबंध की यही विशेषताएं होती है। क्लियर। अब उष्णकटिबंधीय जो क्षेत्र है, राज्य भारत का आधा हिस्सा आता है, कर्क रेखा भारत के बीचों बीच से होकर गुजरती है भाई। आपको पता होगा कि अगर हम इसे, ये भारत कुछ इस तरीके से हमें दिखाई देता है, तो आधा भारत जो है वो उष्णकटिबंधीय जलवायु में, आधा भारत ऊपर है इसके, कर्क रेखा से कहाँ पर है, ऊपर। तो यहाँ पर देख लीजिए जो कर्क रेखा से नीचे वाले राज्य हैं, ठीक है, कर्क रेखा भारत के 8 राज्यों से होकर गुजरती है भाई, गुजरात, राजस्थान, एमपी, छत्तीसगढ़, झारखंड, इसके अलावा पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। इससे जो नीचे के 8 स्टेट हैं दोस्तों, इन 8 स्टेट में याद रखना कर्क रेखा से ऊपर 12 स्टेट हैं, कर्क रेखा 8 राज्यों से होकर गुजरती है और कर्क रेखा के दक्षिण में भी 8 राज्य हैं। जो दक्षिण में 8 राज्य हैं वहाँ पर गर्म जलवायु पाई जाएगी। केरल है, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, महाराष्ट्र है, गोवा है, ठीक है ना, तेलंगाना है, ये सारे कर्क रेखा के कहाँ पर है, दक्षिण में। यहाँ पर अत्यधिक तापमान होगा, यहाँ पर वर्षा भी सर्वाधिक होगी। और जैसा कि हमें पता है कि जो पश्चिमी घाट का पूरा का पूरा पश्चिमी घाट है, यहाँ पर वनस्पति या जैव विविधता भी सर्वाधिक पाई जाती है। चलो ठीक है, कर्क रेखा से और मकर रेखा का जो भाग है इसे किस नाम से जाना, उष्णकटिबंध के नाम से, ठीक है सर। कर्क रेखा से ऊपर का ये जो पार्ट है, कर्क रेखा से ऊपर और कहाँ तक, आर्कटिक रेखा तक, ठीक है भाई, ये कर्क है और ये क्या है, आर्कटिक रेखा। ये वाला जो हिस्सा है, इस हिस्से को कहा जाता है शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु। किस नाम से जाना जाएगा भाई, शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु। क्लियर भाई। और ये जो मकर है और अंटार्कटिक रेखा है, ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला जो पार्ट है, इसे भी नाम दिया जाता है किस नाम से, शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु। अर्थात यहाँ पर अब ठंड पड़ना क्या हो जाती है, शुरू हो जाती है, शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र। यहाँ पर गर्मी नहीं पड़ेगी भाई, क्योंकि सूर्य की जो किरणें सीधी पड़ती हैं वो ऊपर कर्क रेखा तक पड़ेगी और नीचे मकर रेखा तक। इसके अलावा सर्दी नहीं पड़ेगी और गर्मी नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। अर्थात सूर्य की किरणें यहाँ पर कैसी पड़ती है, तिरछी पड़ती हैं, इसीलिए इसे शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र कहा जाता है। दोस्तों याद रखना कि जो 66.5 डिग्री के दक्षिण में है या हम कहें 66.5 डिग्री से उत्तर में है, इसे नाम दिया जाता है शीत कटिबंधीय जलवायु। किस नाम से जाना जाता है, शीत कटिबंधीय जलवायु। और इसे भी कहा जाता है शीत कटिबंधीय जलवायु। अर्थात शीत कटिबंधीय जो जलवायु का भाग है, यहाँ पर हमेशा क्या पड़ती रहेगी, यहाँ पर बर्फ पड़ती रहेगी दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर सूर्य की किरणें नहीं पहुँच पाती और सूर्य की किरणें नहीं पहुँच पाने के कारण यहाँ की जो जलवायु होगी वो बिल्कुल ठंडी जलवायु होगी। यहाँ पर सर्दी पड़ेगी, हमेशा सर्दी पड़ेगी और सर्दी भी अत्यधिक पड़ेगी, जिस कारण यहाँ पर हमेशा क्या जमी रहती है, बर्फ जमी रहती है। क्लियर हुआ सर? ये कुछ महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाएं थी।
एक और यहां से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ये अभी तक हमने कई उष्णकटिबंधीय जलवायु देखी, शीतोष्णकटिबंधीय जलवायु देखी, शीतकटिबंधीय जलवायु देखी। कई बार आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है भूमध्य रेखीय जलवायु। क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई भूमध्य रेखीय जो जलवायु है वो कहाँ पर पाई जाती है। तो भूमध्य रेखीय जलवायु का नाम आते ही ये जो आपकी भूमध्य रेखा है, इक्वेटर जो मैंने आपको बताया था, इसके 5 डिग्री उत्तर, अर्थात 5 डिग्री उत्तर और 5 डिग्री दक्षिण, ये वाला जो पार्ट है, इस पार्ट में पाया जाती है कौन सी जलवायु? उस भूमध्य रेखीय जलवायु। ये भूमध्य रेखीय जलवायु है। यहाँ पर विश्व की सर्वाधिक गर्मी और विश्व की सर्वाधिक वनस्पति पाई जाती है। तो जो अक्षांश रेखाएं थी हमारी, ये होती हैं आपकी क्लियर। अक्षांश रेखाओं से यहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है, संख्या में कितनी होती है, इसके द्वारा कौन से जगहों का निर्धारण किया जाता है। तो हमने कटिबंध भी देख लिए, क्लियर। अक्षांश, मूल अक्षांश देखी, कुल अक्षांश, अक्षांश से वृत्त देखे, मध्य की दूरी देखी। क्लियर हुआ दोस्तों? ये आपकी अक्षांश रेखाएं कंप्लीट हुई। इसके बाद हम बात करेंगे किन की? देशांतर रेखाओं की। देशांतर रेखाएं, ठीक है। एक बार आप इनको स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका और उसके बाद बात करेंगे।
लीजिए उस पेपर के उत्तर मिलान कर लीजिए। सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। जय हिंद, विजयी हिंदी।